हेलो दोस्तो एक बर फिर से स्वागत आप सभी का आपकी यूट्यूब चैनल स्पोर्ट्स देखो में दोस्तो आई पिल में हर सीजन में कुछ यूवा प्रतिवा शाली भारतिय खिलाडी देखने को मिलते हैं जो अगले स्थर पर कुछ बड़ा करने के लिए हमेशा तैयार हैं और दोस्तो आने वाले आई पिल सीजन 2021 में भी ऐसे ही यूवा प्रतिवा क्रिकेटर हमें देखने को मिलेंगे और दोस्तो वह अपने प्रतिवा शाली अंदाच से लोगों को प्रभावित भी करते हुए नजर आएंगे और काफी सुर्कियां भी बटोरिंगी और दोस समात का सीजन 2020 में भी काफी लाजवाब था और बल्लेबाजी करने के लिए बहुत अधिक उसरत उन्हें नहीं मिले लेकिन कुछ भी मैचों में जो उन्हें मौका मिला उन्हें उन्होंने अपने आपकों स्पस्ट रूप से दिखा दिया कि वे एक मेडल ओर के पावर हिट बनने के लिए काफी परिपकों हैं भारत के समय में कवफिश शीट्स पर बल्लेबाजी करने के लिए काफी बल्लेबाज बिल जाएंगे लेकिन मध्यमकरम में बल्लेबाजी करने के लिए कुछी घिलाडी देखने को मिलते हैं तो अगर IPL 2021 में अब्दुल समात का सीजन ल कुल्दी प्यादो सफेद वर्ल क्रिकेट के पॉले दो फ़र्स चाइना मैं श्पीनर के रूप में थापित हैं लेकिन कुल्दी प्यादों को ज्यादा मौका तो नहीं मिल रहा है लगता है चैन करताएं भी यही देख रही है कि उनका रिप्लेस्मेंट उन्हें कम मिले और बेख फुल्दी प्यादों को बाहर कर दें तो दोस्तों बिश्णोई आने वाले आईपियल सीजन में अगर लाजवा प्रदर्शन करते हैं तो उन्हें इस आईपियल सीजन के बाद इंडिया टीम में भी खेलने का मौका मिल सकता है और दोस्तों सबसे महत्वपूर बात यह है कि रवी बिश्णोई एक परिपक्व गेंदबाज है और वह इस वक्ट अनिलकॉमले के नर्तित में गेंदबाजी सीख रहे हैं तो इससे उमीदे जटाई जा सकती हैं कि रवी बिश्णोई काफी लाजवाब गेंद बन सकते हैं अब बात करते हैं देवदत पड़िकल क ओपनिंग बैटिंग करने के तरीके को और साथ ही उनके पावर हिटिंग को काफी लोगों ने साल 2020 में पसंद भी किया था नई गेंद के साथ पावर प्ले में वे विश्वस्तर गेंदबाजों को भी काफी असानी से शॉट्स मार दिया करते थे परडिकल आने वाले सीजन मे अगर लाजवा प्रदर्शन करेंगे तो वो काफी सक्सेसफुल बैट्स में के दोर पर देखे जाएंगे और साथ ही आर सीबी में हैं तो इसका मतलब या है कि वो विराट कोली से कुछ ना कुछ सीक्स तो जरूर रहे होंगे और आने वाले सावें में भारतीय टीम के वर्ण चकरवर्ती की बारत के पिछले एक दसक में खेले गए सब प्रारूपयों में कुछ विश्वस्तरीय लें देखने को मिले हैं लेकिन उननों में से बिल्कुल अलग हैं वरूर चकरवर्ती मिस्ट्री स्पिनर की तोर पर अपने आपको उभा रहे हैं और उंगलियां बैक भी कर रही थी और आस्टेलिया के दोरे पर भी उन्हें भारती टीम में लिगा भी गया था लेकिन चोट के कारड़ वे सिरीच से बाहर हो गए थे लगता ऐसा है कि IPL 2021 में वरुण चकरवरती की गेंदबाजी का पूरा बोलबाला रहने वाला है अब बात करते हैं पांचवे नमबर पर टीन अटराजन की किसी भी औरकर गेंदबाज को अगर याद किया जाए तो लासित मलिंगा मुहमद शमी जस्पीद भूमरा का नाम काफी जादा याद आता है लेकिन दोस्तों टीन अटराजन ने IPL 2020 में अपनी एक चाप छोड़ी औ और IPL में एक यॉरकर किंग से नमब के मशुहूर गेंदबाजों में अपने आपको शुमार कर लिया और दोस्तों टीन अटराजन ने संराइज हैदराबाद के लिए खेलते हुए एक से एक साटीक गेंदबाजी भी की और दोस्तों उसके बाद उन्हें जल्द ही आइंड पांच इंडियन भारतिय यूबा क्रिकेटर जो आईपेल 2021 में भी लाजवा प्रदर्शन करते हुए नजर आएंगे आपको क्या लगता है इन पांच क्रिकेटरों में से कौन सा क्रिकेटर का सीजन सबसे ज्यादा सफल होने वाला है यह हमें कमेंट सेक्शन में नीचे लि प्यूब कर लगता है यह लिंच जसे क्रिकेटर व्यूब